दोस्तों मकडी अपने जाल में क्यों नहीं फस्ती है? बर्फ पानी में क्यों तरता है? पहले मनुसे आया या जानवर जानने के लिए विडियो के अंतक बने रहे हैं। जब उलका पिंड धर्दी के नजदीक जाते हैं तो धर्दी के गुर्थवकर्शन बलके परभाव से धर्दी के वायू मंडल में परवेश कर जाते हैं। और विविन परतों से गुजरते वक्त टकरा कर जल जाते हैं। तो उनका ही कुछ टुकड़ा धर्दी पर आ जाता है जिने उलका पिंट कहा जाता है फैक्ट नमबर फूर मकरी अपने सिकार को फसाने के लिए जाल बुनती है छोटे छोटे कीड़े इस जाल में असानी से फस जाते हैं इन कीड़ों का जाल से निकलना काफी मुश्किल होता है रेकिन आपने कभी गौर से देखा होगा तो पाया होगा क 빈 मकरी खुद उस जाल में एक तुस्रे जगह असानी से खुम लेती है वागानीक मानते हैं कि मकरी का पैर तेली होता है इसलिए जाल में नहीं फस्ति और इसमें घुमदी रहती है और मगरी की टांगों पर मौझूद बालों को मानते हैं जिन पर जाले की चिपची पाहट का असर नहीं होता है इसलिए मखड़ी अपने जाल में नहीं बसती है फैक्ट नमबर प्री चिटियों में कुछ गरंथियां होती है जिन में पैरुमोंस रामक रसाएं निकलते हैं इन्हें के जरी वो एक दुसरे के संपर्क में रहती है चिटियों के दो स्पर्स रिंगिकाएं या एंटीना होते हैं जिनसे वो सुंगने का काम करती है रानी चिटिय भोजन की तलास में निकलती है तो पैरुमोंस छोड़ती जाती है जिसके कारण चिटिया एक लाइन से चलती है फैट नमबर फूर जीवन का विकास क्रमिक रूप से हुआ है सबसे पहले एक कोसी के जीव जैसे अमीबा जीवानु बने उसके पश्चात बहकोसी के जीव बने जीवन का विकास पहले पानी में फिर समूद्र में हुआ इसलिए मनुस्यों से पहले जानवर आए तो आपक झाल झाल